नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से कन्या राशि 8 मार्च से 14 मार्च 2023 सात मुख्य कार्य होकर रहेगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कन्या राशि वाले जातकों के लिए मार्च के महीने का दूसरा सप्ताह कन्या राशि वाले जातकों के लिए कैसा रहेगा, यानी कि 8 मार्च से 14 मार्च 2023 तक का समय कैसा रहेगा, आपका करियर कैसा रहेगा, आपका बिजनेस व्यापार कारोबार कैसा रहेगा, इन सात दिनों में पारिवारिक जीवन कैसे रहेगा, वैवाहिक जीवन कैसे रहेगा, दाम्पत्य जीवन कैसा रहेगा, प्रेम जीवन कैसे रहेगा, लव लाइफ कैसी रहेगी, स्वास्थ्य कैसा रहेगा, शिक्षा का क्षेत्र कैसा रहेगा और भी अन्य क्षेत्रों के बारे में चर्चा करेंगे। तो ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो क्योंकि यह साप्ताहिक राशिफल कन्या राशि जातकों आपके लिए बहुत ही लाभकारी रहेगी। इस सप्ताह कई बड़े राजयोग और धनयोग का निर्माण भी हो रहा है जो आपके लिए फायदेमंद रहेंगे। इस सप्ताह में अनेक प्रकार के धनयोग का निर्माण होने से यह सप्ताह बहुत ही शानदार रहेगा। इसीलिए तो कहा है कि कन्या राशि को 8 मार्च से 14 मार्च तक सात मुख्य कार्य होकर रहेगा। तो चलिए सबसे पहले दिन की शुरुआत करते हैं कन्या राशि को, फिर ग्रह गोचरी स्थितियों की बात करेंगे। देखिए, कन्या राशि को 8 मार्च से यानी कि जो दिन की शुरुआत होगी वो होली के पावन पर्व से होगी, यानी कि चैत्र मास के प्रतिपदा तिथि की शुरुआत होगी, नए वर्ष की शुरुआत होगी। इसी दिन से नए वर्ष की शुरुआत, हिंदू परंपरा में नए वर्ष की शुरुआत होती है, नए संवत की शुरुआत होती है। कन्या राशि को 8 मार्च से होली का उत्सव भी मनाया जाएगा, यानी कि होली रंग वाली होली खेली जाएगी और 14 मार्च चैत्र मास के कृष्ण पक्ष सप्तमी तिथि से समाप्ति होगी। तो कन्या राशि को यहाँ पर चंद्रमा की अगर स्थिति की बात करें तो चंद्रमा यानी कि कन्या राशि से लेकर के तुला राशि में, फिर वृश्चिक राशि में गोचर करेंगे। और ग्रहों के राजा सूर्यदेव की बात करें तो इस सप्ताह ये रहेंगे कुंभ राशि में, मंगल देव वृषभ राशि में और इनका परिवर्तन होगा। ये 12 मार्च को परिवर्तन करेंगे, मिथुन राशि में जाएंगे। बुध ग्रह कुंभ राशि में रहेंगे और गुरुदेव मीन राशि में रहेंगे, शुक्रदेव मीन राशि में तो युति बनेगी और यहाँ पर 12 को इनका भी मेष राशि में परिवर्तन होगा। साथ ही शनिदेव कुंभ राशि में, राहु मेष और केतु तुला राशि में भ्रमण करेंगे। तो ये थी कुछ ग्रह गोचरी स्थितियां, इन्हीं के आधार पर जानेंगे कन्या राशि की आपके लिए 8 मार्च से 14 मार्च 2023 तक का समय कैसे रहेगा। तो चलिए सबसे पहले आपके नौकरी और बिजनेस व्यापार कारोबार की बात कर लेते हैं। तो देखिए, इसमें कई बड़े राजयोग और धनयोग का निर्माण हो रहा है।
यानी कि इस समय महालक्ष्मी का योग का निर्माण भी होगा। तो माता लक्ष्मी कृपा से भी विशेष लाभ होगा। सर्वार्थ सिद्धियोग और अमृत सिद्धियोग का निर्माण होने से भी कन्या राशि को बहुत लाभ होगा। माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके ऊपर बरसेगी। माँ लक्ष्मी कृपा से कन्या राशि को इस सप्ताह आपको बड़ी उपलब्धि, बड़ी यानी कि कामयाबी प्राप्त होगी। नई चुनौतियों का सामना जो कर रहे थे उनसे आगे निकलेंगे। नौकरी में प्रमोशन के साथ साथ सैलरी में वृद्धि होगी। माँ लक्ष्मी कृपा से कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। तो पहला कार्य आपका नौकरी से संबंधित होगा और कई बड़े यानी कार्य अगर बैंक से संबंधित रुके हुए थे तो वो कार्य बनेंगे। पेंडिंग कामों को पूरा करेंगे। बिजनेस व्यापार में लाभ होगा। कई अधूरे कार्य भी पूरे होंगे। मनचाही सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। इस सप्ताह आप विदेश जाने की योजना बना सकते हैं। विदेश से भी लाभ होगा। कई बड़ी चुनौतियाँ जो थी वो दूर होंगी और साथ ही बड़े बुजुर्गों का सहयोग प्राप्त होगा। धनयोग और राजयोग का निर्माण होने से लाभ होगा। नए बिजनेस व्यापार से तो जुड़ सकते हैं, नए बिजनेस व्यापार का प्रारंभ कर सकते हैं और अभी तक जो घाटे का सौदा चल रहा था, मुनाफा नहीं हो पा रहा था, तो इस सप्ताह मुनाफा होगा। अधिक से अधिक लाभ देखने को मिलेंगे, अधिक से अधिक फायदा देखने को मिलेगा। बता दें कि धन व्यापार में वृद्धि होगी, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा, पराक्रम में वृद्धि होगी और कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता नजर आएगा। स्वास्थ्य को लेकर जो चिंताएं थी, जो परेशानियां थी, वो दूर होंगी। हालांकि छोटी मोटी स्वास्थ्य को लेकर संबंधित समस्याएं हो सकती हैं, जैसे कि खान पीन को लेकर पेट की समस्या, सर दर्द, जुकाम, सर्दी की समस्या हो सकती है, इसलिए कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। हालांकि इसमें आपको राहत मिलती नजर आएगी। सरकार की तरफ से भी कोई विशेष खुशखबरी प्राप्त हो सकती है इस सप्ताह। इस सप्ताह यानी कि 8 मार्च से 14 मार्च तक जो समय रहेगा बहुत ही शानदार रहेगा। आपको नई उपलब्धि प्राप्त होगी, नए कार्यों से जुड़ सकते हैं। नए कार्य जो अभी तक नहीं बन पा रहे थे उन कार्यों से मुनाफा प्राप्त होगा। लंबे समय से पेंडिंग कामों को पूरा करेंगे। बता दें कि इसमें आपके द्वारा लिए गए निर्णय काफ़ी सराहनीय होंगे। जो भी कार्य करेंगे, जो भी निर्णय लेंगे, सफलता अवश्य मिलेगी और जीवन साथी से भी सहयोग की प्राप्ति होगी। जीवन साथी से संबंध काफ़ी मधुर बने रहेंगे। बता दें कि यानी कि जो सप्ताह की शुरुआत हो रही है 8 मार्च से होगी और होली का पावन पर्व भी है, होली का उत्सव है, तो होली के खुशी में, होली के जश्न में भी आप डूबते नजर आएंगे। क्योंकि होली का महापर्व है, यानी कि रंगों वाली होली है, तो भाईचारे का दिन है, एक दूसरे को गले लगाते नजर आएंगे, दुश्मन विरोधियों को भी गले लगाते नजर आएंगे, क्योंकि ये दिन मिलन का दिन होता है। तो 8 मार्च से यानी कि दिन की शुरुआत होली के महापर्व से होगी, इसलिए ये सप्ताह आपके लिए बहुत रहेगा। चार चांद लग जाएंगे इस सप्ताह, प्रत्येक कार्यों में चार चांद लग जाएंगे। घर में यानी कि संतान की प्राप्ति, घर में खुशियाँ, माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा बरसेगी। माँ लक्ष्मी कृपा से कई कार्य जो अधूरे थे वो पूरे होंगे।
साथ ही साथ नई उपलब्धि प्राप्त होगी, नए कार्यों से जुड़ेंगे। प्रेम जीवन में खुशियाँ, लव लाइफ भी अच्छी रहेगी। लव पार्टनर को आज यानी कि कुछ गिफ्ट और उपहार स्वरूप इस सप्ताह दे सकते हैं। इस सप्ताह शिक्षा के क्षेत्र में आपको बड़ी कामयाबी प्राप्त होगी, बड़ी उपलब्धि प्राप्त होगी। लंबे समय से पेंडिंग कामों को पूरा करेंगे, मनचाही सफलताएं प्राप्त होंगी। प्रत्येक कार्य आसानी से पूरे होंगे। लंबे समय से पेंडिंग कामों को पूरा करने का मन बना सकते हैं। अधूरे कार्यों को पूरा करेंगे। साथ ही साथ पार्टनर का लाभ होगा और इसमें आपके द्वारा सोचे हुए कार्य भी पूरे होंगे। निश्चित तौर पे होली के दिन से इस सप्ताह की शुरुआत हो रही है, इसलिए इम्पोर्टेंट कार्य जरूर करें। जैसे कि एक दूसरे को आप यानी कि मीठा पान जरूर खिलाएं। मीठे पान के खिलाने से आपके शत्रु भी आपके कदमों पर होंगे। ये उपाय जरूर कर लीजिएगा। मीठा पान का बीरा आपके घर में जो कुछ भी आए सबको खिलाइए, क्योंकि पान से हम स्वागत करते हैं, मीठा मिष्ठान से स्वागत करते हैं, इसलिए इस दिन मीठे पकवान का यानी कि खान पीन जरूर करें इस सप्ताह। तो कुल मिला कहा जाए तो बहुत अच्छा रहेगा और साथ ही स्वास्थ्य को लेकर भी अच्छा रहेगा। विदेश की स्थिति अच्छी रहेगी, विदेश जाने का शुभ समाचार मिल सकता है। नौकरी की स्थिति अच्छी रहेगी, लॉटरी सट्टा से लाभ होगा, आकस्मिक रूप से लाभ होगा इस सप्ताह। इनकम की बढ़ोतरी होगी और बैंक बैलेंस बढ़ेगा। बैंक क्षेत्र से कोई लोन वगैरह मंजूर हो सकता है जो मुख्य कार्य होकर रहेगा। घर का निर्माण होगा, विदेश की यात्रा होगी, विदेश में रहने वाले जो आप लोग हैं आपको बड़ी बड़ी उपलब्धि प्राप्त होगी, बहुत बड़ी कामयाबी प्राप्त होगी। तो कुल मिला के ओवरऑल कहा जाए तो यह सप्ताह बहुत ही अच्छा रहेगा, आपकी कामयाबी को चार चांद लगा देगा। यानी 8 मार्च से 14 मार्च 2023 तक का समय आपके लिए बहुत ही शानदार रहने वाला है। कामयाबी दस्तक कदम चूमती नजर आएगी। जमीन प्रॉपर्टी खरीदारी करेंगे, साथ ही गाड़ी वाहन का सुख साधन प्राप्त करेंगे। तो यानी कहा जाए तो बहुत ही अच्छा रहेगा ये सप्ताह। तो ये था आपके लिए 8 मार्च से लेकर 14 मार्च 2023 तक का राशिफल, जो कि ये साप्ताहिक राशिफल है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों को अधिक से अधिक यानी कि शेयर कर दीजिएगा और चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय शनिदेव, जय माँ लक्ष्मी।